हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel the foodie kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम लोग मटर की चटनी बनाएँगे जो खाने में काफ़ी अधिक टेस्टी और स्वादिष्ट लगती है। आप इसे पराठे के साथ, पकोड़े के साथ, किसी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। खाने में काफ़ी अधिक टेस्टी और स्वादिष्ट लगती है। चलिए बनाते हैं अब हम लोग हमारी मटर की चटनी, जिसके सबसे पहले हमने लिया है धनिया। धनिया को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। धनिया को मैंने डंठल समेत ही लिया है क्योंकि धनिया एकदम कच्चा है हमारा। ये देखिए, अब हम इसके अंदर डालेंगे हरी मिर्च। ये छः हरी मिर्च ले रही हूँ मैं। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो और हरी मिर्च बढ़ा सकते हैं इसके अंदर। चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली है मैंने, एक छोटी प्याज ली है मैंने। अब हम इसमें डालेंगे मटर। फ्रेंड्स, अगर आप लहसुन और प्याज नहीं खाते तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके बगैर भी ये चटनी खाने में काफ़ी अधिक टेस्टी और स्वादिष्ट बनेगी। मटर की चटनी खाने में काफ़ी अधिक टेस्टी बनती है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। सबसे पहले हम लोग इसमें डालेंगे दही। दही से काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा हमारी चटनी के अंदर। ये मैं दो बड़े चम्मच दही डाले हैं मैंने इसमें। एक चम्मच जीरा डाला है, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा डालेंगे हम लोग इसके अंदर। अब हम इसमें हींग डालेंगे। हींग से काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा हमारी चटनी में। सेंधा नमक डालेंगे और नॉर्मल नमक डालेंगे। अब हम इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे हमारी चटनी का। देखिए फ्रेंड्स, हमारी मटर की स्वादिष्ट चटनी बनके एकदम तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे। ये देखिए, हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, ये चटनी खाने में काफ़ी अधिक स्वादिष्ट लगती है। आप इसे पकौड़ों के साथ, पराठे के साथ, चपाती के साथ, किसी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। खाने में काफ़ी अधिक स्वादिष्ट लगती है मटर की चटनी। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और हाँ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपको मटर की स्वादिष्ट चटपटी चटनी की रेसिपी कैसी लगी।